C.I.E.T. and C.E.R.T. दोरा प्रस्तुत है कक्षा 3 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पांचवाँ पाठ छोटू का घर यह एक चित्र कथा है जिसमें छोटू पहली बार मुंबई आया है पहले चित्र में छोटू बुंबई आया है वहाँ पर बहुत ट्रैफिक है लोग आ जा रहे हैं कुछ बच्ची जा रहे हैं बारिश हो रही है वही एक बड़ा सा पाइप है छोटू ने पाइप को देखा एक चित्र में दिखाया है कि छोटू पाइप में सो रहा है चित्र में छोटू के कपड़े पाइप में सूख रहे हैं चित्र में दिखाया है कि छोटू के कपड़े सूख रहे हैं छोटू पाइप के पास एक चित्र में दिखाया है कि छोटू के कपड़े पाइप में सूख रहे हैं पाइप के बाहर छोटू चूले में खाना पका रहा है। अब बताओ चित्रों में छोटू की क्या कहानी बताए गई है। छोटू ने पाइप को देख कर क्या सोचा। छोटू ने पाइप का किस तरह से इस्तेमाल किया। छोटू ने पाइप और आसपास की जगा को कौन से हिस्सों में बाटा है? छोटू को इस घर के कौन से हिस्से में ज्यादा समय बिताना पसंद होगा? छोटू ने मोनु को भी पाइप में रहने को क्यों कहा होगा? अपने घर का चित्र कौपी में बनाओ, उसमें रंग भी भरो तुम्हारे घर में कौन-कौन रहते हैं? छोटू ने पाइप को अलग-अलग हिस्सों में बाटा तुम भी अपने घर के अलग-अलग हिस्सों के नाम लिखो एक दिन में तुम घर के किस हिस्से में कितना समय बिताते हो? क्या घर का कोई ऐसा हिस्सा है जिसमें घर के कुछ लोग ज्यादा समय बिताते हैं? क्या घर का कोई ऐसा भी हिस्सा है जिसमें घर का कोई खास व्यक्ति जाता ही नहीं या बहुत कम जाता है? हमारे घरों में हम लोग तो रहते ही हैं पर हमारे साथ साथ कुछ जानवर भी रहते हैं कुछ हमारी मर्जी से, कुछ हमारी इजाज़त के बगैर घर प्यारा सदा यही तो कहती हो मा, घर ये सिर्फ हमारा अपना लेकिन मा कैसे मैं मानू घर तो ये कितनों का अपना देखो तो ये कैसे चूहे खेल रहे हैं पकडम पकड़ी कैसे मच्छर टहल रहे हैं कैसे मस्त पड़ी है मकड़ी और छिपकली कोतो देखो चलती है जो गश्त लगाती अरे कतारें बांधे बांधे कहां चीतियां दोड़ी जाती और उधर आंगन में देखो पंच्छी कैसे जपट रहे हैं बिल्कुल दीदी और मुझ जैसे किसी बात पर जगड रहे हैं इसी लिए तो कहता हूं मा घर ना समझो सिर्फ हमारा सदा सदा से जो भी रहता सबका ही है घर ये प्यारा क्या आप जानते हो चूहों में देखने की क्षमता कम लेकिन सूंगने चूने और स्वाद वाली क्षमताएं बहुत ही तीवर होती हैं ऐसे दो जानवरों के चितर बनाओ जो हमारे मर्जी के बेना हमारे घर में रहते हैं उनके चितरों में उनका नाम भी लिखो क्या तुम अपने घर को साफ रखते हो? कैसे? तुम्हारे घर में सफाई का काम कौन कौन करता है? तुम सुभा शौच के लिए कहां जाते हो? क्या तुम अपने घर या घर के आसपास किसी शौचाले का प्रयोग करते हो? उसकी सफाई कौन करता है तुम शौचाले की सफाई में किस तरह मदद करते हो टॉयलेट का उपियोग सिम्मी ने देखा कि उसका दोस्त बिल्लू अचानक ठीक महसूस नहीं कर रहा वो उससे बात भी नहीं कर रहा सिम्मी बोली बिल्लू क्या हुआ तुम बहुत सुस्त लग रहे हो बिल्लू बोला मुझे नहीं पता टॉयलेट कैसे इस्तेमाल करना है हमेश्या की तरह हीरा मेडम मुझे फिर से टॉयलेट ठीक से ना इस्तेमाल करने पर डाटेंगी सिम्मी बोली तो फिर तुम टॉयलेट का प्रयोग ठीक से क्यों नहीं करते बिल्लू मुझे डर है कि मैं टॉयलेट में गिर जाओंगा सिमी बोली अरे यह कैसी बाते करते हो अब मुझे पता चला कि तुम और तुम्हारे जैसे मेरे कई दोस्ट टॉयलेट का सही इस्तेमाल ना करके उसे गंदा करते हो तुम्हें डरना नहीं बलकि जिम्मेदार बनना चाहिए कैसे बन सकते हैं हम जिम्मेदार टॉयलेट सीख का ठीक से इस्तेमाल करें इस्तेमाल करने के बाद हमेशा फ्लश करें अपने आपको ठीक से साफ करें टॉयलेट जाने के बाद अच्छी तरह से हाथ धोई तुम्हारे स्कूल में टॉयलेट की क्या वेवस्ता है? क्या यह साफ सुत्रा रहता है? इसे कौन साफ करता है और कैसे? तुम इसकी सफाई में किस तरह मदद करते हो? इस्तेमाल कर टॉयलेट को हमेशा ऐसा चोड़ें जैसा साफ आप स्वैम के लिए चाहते हैं क्या तुम जानते हो? गांदी जी की एक सो पचासवी वर्ष कांट के लिए स्वच भारत अभियान की शुरुवात की गई है यह हमें एहसास दिलाता है कि स्वच्चता हमारी जिमेदारी ही नहीं बलकि फर्ष भी है अपसे बिल्लू भी टॉयलेट का सही इस्तेमाल करने लगा प्रेयोग करने के बाद बिल्लू टॉयलेट को साफ सुथरा चोड़ कर अपने हाथों को भी अच्छी तरह से साफ करता है क्या तुम भी किसी साफ टॉयलेट में जाना पसंद करोगे? अपने इस्तेमाल के बाद उसे वैसा ही छोड़ोगे जैसा तुम्हें चाहिए? और दाद साफ करना ना खून काटना या कोई और बात यदि हम ये सब ना करें तो क्या हो सकता है? तुम अपने घर का कूड़ा कचरा कहां डालते हो? क्या तुमारे घर के आसपास सफाई रहती है? लता का घर खूब अच्ची तरह से सजा है क्या तुम अपने घर को किसी खास तरह से सजाते हो? कब और कैसे सजाते हो? अपने साथियों से पता करो कि वे अपने घर को कब और कैसे सजाते हैं? तुम अपने घर को किन किन चीजों से सजाते हो? उनके नाम लिखो अभी आप सुन रहे थे कक्षा 3 की पार्थे पुस्तक हमारे आसपास का पाँचवां पार्थ प्रस्तोती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नए दिल्ली भारत